दोस्तो अगर हमारी वीडियो पसंद आती हैं तो लाइक कीजिएगा ताकि हमको पता चल सके और इस रेड़ वाले सब्सक्राइब के बटन को दबा दीजिएगा ताकि आप सब्सक्राइब हो जाएं और बेल आइकन आएगी उसे भी दबा देना हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब लोग दोस्तों है विश्या अला सब करता हूँ आपी के चैनल में उमीद है आप लोग को वीडियो पसंद आ रहे होंगी पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना पूले ताकि आपको हमार हम अच्छों चैनल से नौटिफिकेशन मिल भिए लिए करें जब यहम को इन वीडियो बना करें तो दोस्तों आज की जो आपलिकेशन है वो काफी जाथ़ामेजन होने वाली है क्यों अमेजन होने वाली उसके लिए वीडियो को एंट तक देखना होगा ज़रा सभी जरा सक में प्रोवाइट करा दूंगा दोस्तो आपके पास बहुत सा ही situation ऐसी आजाती है कि आपके mobile का internet storage भर जाता है या फिर आप cloud का use तो करते ही है तो जैसे कि Google आपको प्रोवाइट कराता है ओके दोस्तो तो Google Drive प्रोवाइट कराता है तो आप या कर सकते हैं Google Drive पे जो आपका data होता है वो आप upload करते जाते हैं ओके दोस्तो लेकिन दोस्तो वहाँ पे भी आप एक limit तक ही अपना data चड़ा पाते हैं ओके दोस्तो लेकिन अब मैं आपको एक ऐसी application बताने बारा हूँ जहाँ आप unlimited data अपना चड़ा सकते हैं ओके दोस्तो जितना भी data डालना है उतना डाल सकते हैं ओके दोस्तो लिंक उस app की आपको वीडियो के नीचे description में मिल जाएगी आप इस application को खोल लीजिएगा और खोलने के बाद यहाँ पे आप इसे अपना एक तरीके से external cloud मान सकते हो यहाँ पर अपना data पुश कर सकते हैं ओके दोस्तो यहाँ पर पुश करने के लिए आप को जादा कुछ नी करना होता option given है यहाँ पर इस तरीके से जाईएगा और पुश कर दीजिएगा ओके दोस्तो एक बटन है और इस तरीके से यहाँ पर आप चले जाएगे और upload कर देना है आपने जो भी चीज़ आपको दिखती है आप वो यहाँ से upload कर सकते हैं easily जैसे कि मैं को कुछ images दिख रही हैं मैं उनको इस तरीके से upload कर सकता हूँ और इनको जब आपने download करना है तो आप easily यहाँ से download भी कर सकते हैं और इन पे click किजिएगा और नीचे download का option है download कर सकते हैं delete कर सकते हैं तो यह काफी beneficial option है अगर आपने use करना है आप external cloud यूज़ करना चाहते हैं तो आप use कर सकते हैं दोस्तो यूज़ कीजिएगा और बताइएगा यह application आपको कैसी लगी definitely आपको अच्छी लगने वाली application मुझे काफी अच्छी लगी यूँकि दोस्तो फ्री में cloud आज कल कहीं नहीं मिलता है हाला कि मैं मानता हूँ कि google drive प्रोवाइड कराता है लेकिन वह एक limit तक 15GB तक ही प्रोवाइड कराता है तोस्तों google drive की अगर बात करें तो और भी external cloud बहुत सारे होते हैं लेकिन यह उन में से एक है और जो की काफी amazing है फ्री है तो आप use कर सकते हैं इसके अलाबह यहां पर अगर आपको edit करना है तो आप edit कर सकते हैं अपनी according यहां पर अगर आपने select all करके delete वगेरा करना है तो आप अपने accordingly यहां से set कर सकते हैं तो काफी अच्छी application है इसे use करके जरूर देखिएगा दोस्तों इसके अलाबह यहां पर option है फेवरेट, album, setting, trash जैसे कि आपको बहुत सारे clouds पर बिल जाते हैं ट्रेश वगेरा करके delete वगेरा करके यहां फिर setting में जाके जैसे आपको यहां पर sync वगरे करना है वह आप कर सकते हैं जोग आउट करना है तो लोग आउट कर सकते हैं ओके दोस्तों ओटो सिंक करना है वेन connected on wifi यहां पर सेटिंक को आपने इस तरीके से on करना है जब भी wifi से connect होगा यह सारा data आप से ले लेगा folders to backup यहां पर फोल्डर सागर बनाना है तो आप यहां पर इस तरीके से जो भी folder का backup करना चाहते है तो यह सारे जो folders आपको दिखाई दे रहे हैं यह मेरे folder है जो मेरे mobile के internal storage में है तो उनको on कर देना है और वो अपने आप automatic यहां पर sync हो जाएंगे इसके लाबा यहां पर theme का option है theme के option पर जाके आपको theme auto और इस तरीके से कर सकते हैं auto करेंगे तो इस तरीके से दिखाई देगी select करना चाहते हैं तो background surface primary on background secondary on surface तो यह सारी चीज़ा आपको देखने को मिल जाती है templates आपको देखने को मिल जाती है day का चाहिए night का चाहिए black चाहिए जैसे आपको चाहिए आप accordingly यहां से theme select कर सकते हैं तो काफी usable काफी अच्छी application है इसे जरूर से जरूर use कीजिएगा एक option यहां पर यह भी है सरीके से यहां पर फाइल्स वगेरा फोल्डर्स वगेरा create कर सकते हैं जैसे आपको फोल्डर करना चाहते हैं मैं अपनी नाम से कर देता हूं create कर देते हैं इसके अंदर जाते हैं और यहां पर आप अपना और डेटा पुछ कर सकते हैं जैसे कि और बहुत सारे clouds में option मिलता है आपको फोल्डर करने के लिए वहां के अंदर आओगा अगर आप डेटा अपना पुछ करना चाहते हैं तो फुछ कर सकते हैं ओके दोस्तो फोल्डर के अंदर फोल्डर करना चाते हैं तो फिर से create कर सकते हैं rename करना चाते हैं delete करना चाते हैं आपके उपर है ओके दोस्तो बहुत easy to use है user friendly application है तो आप इसे use जरूर कीजेगा मज़ा आएगा अगर आप इस application को use करेंगे तो link में आपको वीडियो के बहुत जल्द हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही amazing tips, tricks और नई नई वीडियो में नई एप्स के साथ तो प्लीज चैनल को subscribe कर दीजेगा दोस्तो बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाए